चलिए किसी और को लेते हैं, डिबेट करते हैं। सत्यमेव जयते आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। जी सत्यमेव जयते।
धन्यवाद आपको कि आपने मुझे जोड़ा, बड़ी लंबी प्रतीक्षा के बाद।
चलिए एक आज का जो टॉपिक हुआ है इस पर आपका क्या कहना है?
हाँ।
स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का जो प्रतीक हम लोगों को दिखाया गया है, इसको आपको कितना सही लगता है ये?
नहीं, वो भी बात उसमें भी सत्य के अंश उसमें भी हैं। खैर वो भी बात सही है, बहुत सी चीजें हुई हैं हमारी इतनी लंबी पूरी संस्कृति में, और बहुत कुछ गड़बड़ झाला, शोषण इत्यादि बहुत कुछ हुआ है धर्म के नाम पर। वो सब हालांकि एक अलग विषय है, वहां पर मैं कुछ आपसे सहमत भी हूँ कई जगह पर।
नहीं नहीं, हम लोग उसी पे बात करेंगे ना, हम लोग वही टॉपिक रखे हैं ना, तो उसी पे आप अपनी बात रखेंगे तो फ्रूटफुल हो जाएगा ये सेशन। हाँ बताएं, बताएं सत्यमेव जयते।
जी, तो अपना पक्ष रखूं मैं?
हाँ हाँ, रख लीजिए, रख लीजिए, बोलिए।
मेरा प्रश्न मेरा प्रश्न ये था कि आपका जो पिछले डिबेट रहा है, मतलब कि अभी आप जो बुद्ध धम्मपद के जरा वर्ग से जो कुछ उदाहरण आपने दिया था, मैं वहां से चल रहा हूँ। तो उसमें आपने धम धम्मपद के जरा वर्ग से एक सौ तिरपन एक सौ चौवन की जो गाथाओं का उल्लेख करके आपने थोड़ा सा अपनी बात रखी थी, अनेक जाति संसारा संध विषम, जिसमें आपने कहना चाहा कि दुखदाई जन्म बार बार लेना पड़ा, और उस वहां पर आपने ये कहना चाहा कि वहां अवस्थाओं की बात कही गई है, जात का अर्थ अवस्था होता है। लेकिन ये बात थोड़ा स्पष्ट नहीं हो पाई कि जब वहां पर उसका अनुवाद में ये कहा जा रहा है कि हे गृहकारक, मैंने मैं मैं तुम्हारी मैं संसार में गृहकारक को पाने की खोज में निष्फल भटकता रहा, लेकिन हे गृहकारक अब मैंने तुझे पहचान लिया, तेरी सारी कड़ियां टूट चुकी है, तू पुनः गृह निर्माण नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर किस गृहकारक को, गृहकारक कौन है, इस बात का स्पष्टीकरण आपने नहीं दिया। हालांकि आपने घुमा फिरा करके जाति का अर्थ अवस्था से लगाया। मैं पाली का कोई विद्वान नहीं हूं, लेकिन जो जो तुक ताल शब्दों का बैठ रहा है और अन्य जगहों पर जो मैंने पढ़ा वो कुछ इसी तरह से बैठ रहा था, जगह जगह तमाम जगह जाति का अर्थ जन्म ही बैठ रहा था। जैसे यहाँ न पूनम जाति जरम उपेहिसी, यहाँ कि तू जाति मतलब कि जन्म और जरा के बंधन में नहीं पड़ेगा। तो ऐसे तमाम जगह पर आते हैं।
हाँ सर, आपका प्रश्न आ गया है वैसे सर, आ गया आपका प्रश्न।
हाँ हाँ हाँ, ठीक ठीक ठीक।
एक एक छोटा सा सवाल मैं भी आपसे पूछूंगा, उसके बाद sciencejourney सर आपको आपके सवाल का जवाब देंगे। आप अ, अ, किस धर्म से हैं वैसे? आप नास्तिक हैं, धार्मिक हैं, आप क्या हैं सर?
धर्म से हूँ मैं। मैं अभी तो धार्मिक ही मान करके चलिए आप हम।
हम्म।
जी।
अच्छा, और अ, दूसरा एक छोटा सा क्वेश्चन और है सर, ये नहीं क्योंकि पे नहीं जाते ना, हो गई बात खत्म।
क्योंकि
ये अ, फोटो किसका लगा हुआ है सर आपके डीपी में?
ये हमारे गुरुदेव का लगा हुआ है।
अच्छा अच्छा।
जी।
sciencejourney सर, ये आप इनका जवाब भी दे दीजिए, साथ में मेरी स्क्रीन भी है उसको भी शेयर कर लीजिएगा सर। हाँ जी सर, thank you.
तो इनका जो प्रश्न था कि जाति जो है वो जाति का मतलब जन्म होता है, तो बुद्ध जो है अपने धम्मपद में ये बता रहे हैं कि वो अनेक जाति तक जो है, अनेक जन्मों तक जो है वो खोजते रहें, गृह कारक को खोजते रहें, और उनको जो है अरहत्व प्राप्त हो गया बाद में।
तो अब यहाँ पे सवाल ये है कि बुद्ध जो है, बुद्ध तो घर से निकले थे, बुद्ध तो अपने घर से निकले थे। उनको तो ये खुद ही नहीं पता था कि पिछले जन्म में क्या थे, ऐसा तो कुछ था नहीं। जो कहा जाता है कि उन्होंने अपने प्रश्नों का उत्तर खोज लिया छः साल के बाद, और कोई बंदा अगर ये दावा करे कि भाई छः साल के बाद जो है जब उन, उन्होंने कह दिया कि अब मैंने अपने प्रश्नों का उत्तर खोज लिया, अब मैं लोगों को बता सकता हूँ कि जीवन कैसे जीना चाहिए, तो उसमें उन्होंने चार आर्य सत्य बताए। दुख क्या है, दुख का कारण क्या है, दुख को हम लोग जो है कैसे उसको दूर कर सकते हैं, उसके लिए वो अष्टांगिक मार्ग देते हैं। इसमें अगर ये पता होता कि लोग जो हैं अनेक जन्मों से दुखी हैं, अनेक जन्मों से या बार-बार जन्म, तो वो ज़रूर बताते हैं कि भैया पिछले जन्म में मैं क्या था, पिछला जन्म में वो पेड़ थे, पौधा थे, क्या थे, इस तरह की बातें होती। ऐसा तो उन्होंने कुछ कहा नहीं। अनेक जन्मों कहने का मतलब है कि जो दूसरे लोग हैं वो अपनी तरह से निकाल रहे हैं। जैसा कि आपने बताया कि आप धार्मिक हैं, आप पुनर्जन्म मानते हैं, आप जो है खुद ही ये सारी चीज़ें मानते हैं, तो आप जो है बौद्ध बुद्धिस्ट नहीं हैं। लेकिन चूंकि आप पुनर्जन्म मानते हैं, आप अनेकों जन्म मानते हैं, तो आप धम्म पद में भी वही चीज़ खोज रहे हैं कि भाई बुद्ध भी मानते होंगे, या फिर आप ये सोच रहे हैं कि बुद्ध से ही चूंकि आपकी कॉपी पेस्ट करके बनाया गया है वो, या उनके बाद ही बनाया गया है, तो उससे कुछ चीज़ों को आप लोगों ने मतलब नहीं समझ पाए, तो उसका मतलब आप लोग समझ लिए कि ये पुनर्जन्म होता होगा। बुद्ध मार्ग में अगर पुनर्जन्म होता है, जिस जन्म की आप बात कह रहे हैं, तो वो हर जगह रिफ्लेक्ट होता। सबसे पहले बुद्ध बताते कि भैया इस छह साल में मैंने पुनर्जन्म की खोज की है। वो ये नहीं कहते कि मैंने चार आर्य सत्य या जो लोगों में दुख है उसको दूर करने की खोज की है। वो ये कहते हैं कि मैंने खोजा है कि इंसान का पुनर्जन्म होता है। वहां पे इस तरह से नहीं कहते हैं जो आप ये कह रहे हैं कि मैं बिना रुके अनेक जन्मों तक संसार में दौड़ता रहा, गृह को बनाने वाले यानी तृष्णा को खोजते पुनः पुनः दुख जन्म में पड़ता रहा। देखिए इसका अनुवाद क्या है, पुनः पुनः दुख जन्म में। यहाँ लिख रहा है कि दुख जन्म में, ये नहीं कह रहे हैं कि इंसान के जन्म में, कह रहे हैं कि दुख, दुखमय दुख जन्म में पड़ता रहा। हे गृह कारक, मतलब गृह कारक बोल रहे हैं तृष्णा को, तृष्णे मैंने तुझे देख लिया, अब फिर तू घर नहीं बना सकेगा। यानी जो तृष्णा है, जो दुख है इंसान के अंदर, जो दुख आती है, वो अब तू नहीं बना पाएगा, उसका आंसर मैंने खोज लिया है, उसकी बात चल रही है। तेरी सभी कड़ियां भग्न हो गई हैं, गृह का शिखर गिर गया, चित्त संस्कार रहित हो गया, अरहत्व मतलब तृष्णा क्षय प्राप्त हो गया। जो अरहत्व है वो अब प्राप्त हो गया है, और जो तृष्णा का जो मुख्य कारण है वो मैंने खोज लिया है। यहाँ पे वो जो बोल रहे हैं बिना रुके अनेक जन्मों तक संसार में दौड़ता रहा, वहां जन्म का मतलब पुनर्जन्म नहीं है। अगर ऐसा लिखना होता उनको तो वो बहुत बुद्धिमान व्यक्ति अगर उनको कहा गया है तो वो साफ-साफ लिखते हैं कि यार मैं बैल, भैंस और पेड़ पौधा या जीव जंतु बन के अलग-अलग जगहों पे विचरता रहा, ये बात वो कहते हैं।
यहाँ पे आप लोग की दिक्कत क्या है कि एक तो आप खुद बुद्धिस्ट नहीं हो, दूसरा बुद्ध मार्गियों की किताब पकड़ते हो, उसमें अपना चीज़ खोजते हो, अपनी चीज़ पुट अप देने का प्रयास करते हो। आपको ये बोलना चाहिए था कि मैं जो है ब्राह्मण धर्म को मानता हूँ, हम लोग पुनर्जन्म मानते हैं, अब मैं प्रमाण देता हूँ। वो बात आप कहते तो आपसे हम लोग बात आगे कंटिन्यूड भी करते हैं। तो हमने तो आपकी बात पूरी सुन ली।
बात पूरी हो गई है तो मैं अपना पक्ष रखूं। नहीं बात मैं सर
सत्यमेव जयते, इस पर हम लोग आपसे अब क्या सुनेंगे? आप खुद बुद्धिस्ट नहीं हैं, आप पुनर्जन्म मानते हैं?
आपने कहा कि
आप पुनर्जन्म मानते हैं?
जी मैं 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 बुद्ध के माध्यम से मानता हूँ।
मानते हैं ना? बस हो गया।
हाँ।
तो 1 मिनट 1 मिनट, तो बुद्ध बुद्ध को तो अवतार भी मानते हैं ना ब्राह्मण धर्मी?
अरे नहीं आप सुनिए, आप बुद्ध के माध्यम से
बुद्ध को बुद्ध को अवतार मानते हैं कि नहीं मानते हैं ब्राह्मण धर्मी?
क्या? हाँ मानते हैं।
ब्राह्मण मानते हैं, अच्छा, बुद्ध आत्मा को मानते थे?
तो? जी मानते थे।
अच्छा, परमात्मा को भी मानते थे?
अब आप ये कहें कि आत्मा के जिस स्वरूप, एक मिनट।
नहीं, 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 1 मिनट 1 मिनट, जत में सत्यमेव जयते, परम बुद्ध परमात्मा को मानते थे?
जी हाँ मानते थे।
हाँ, बस हो गया काम। इनके लिए अम, अब सुनिए थोड़ा-सा सत्य सत्यमेव जयते रुक जाइए रुक जाइए, थोड़ा-सा आप जब बोल दिए हैं, आपसे मैंने प्रश्न ले लिया है, थोड़ा रुक जाइए अब, आपको फिर बोलने दिया जाएगा।
अब क्या नहीं मैं रेफरेंस दूं बुद्ध ग्रंथ से? एक मिनट।
जब आपके लिए बुद्ध आत्मा भी मानते थे, जब परमात्मा मानते थे, तो आपके लिए वो पुनर्जन्म भी मानते हैं, फिर कौन-सी नई बात आपने कह दी? जब आप पूरी दुनिया जानती है कि बुद्ध जो है वो आत्मा नहीं मानते थे, ईश्वर नहीं मानते थे, इस तरह का कोई उन्होंने या उनके मत में कोई भी जो है नहीं मानता है इस तरह की बात और आप चूँकि दोनों फिर आप बीच में रोक दिए।
महोदय आप अपनी तरफ से बुद्ध भगवान को मानते थे।
मैंने आपके कहा कि मैं बोल लूँगा फिर आप बोलेंगे, फिर बीच में क्रॉस कर रहे हैं। बीच में मत क्रॉस कीजिए ना, ऐसे ओवरलैप होगा बात तो कुछ किसी को पता नहीं चल पाएगा। तो यहाँ पे जब बुद्ध आपके अनुसार बुद्ध जो है ईश्वर को भी मान रहे हैं, आत्मा को भी मान रहे हैं, तो फिर आप पुनर्जन्म का भी दावा कर रहे हैं, तो कोई फिर तो तकरार ही नहीं बची। फिर तो वो ख- बात ही खत्म हो गई, फिर तो वो आपके पूरे ब्राह्मण धर्म के बुद्ध हो गए ना। ये वो बुद्ध थोड़े रहे हैं जिसको पूरी दुनिया जानती है। फिर तो आप उनसे कुछ भी मनवाइए, बात ही खत्म हो गई। फिर आपसे हम लोग क्या स्पष्टीकरण लें, कि आप हमें बताएँगे कि भई वो अ, जन्म का मतलब क्या है, ये नहीं है, वो नहीं है। 2 चीज़ों में ही क्लियर हो गया। चलिए अब क्या कहना चाहते हैं आप ये बताइए मुझे?
ठीक है, अब मैं अब मैं जो पक्ष रखने जा रहा हूं वो अपना नहीं, बुद्ध ग्रंथों से ही रखूंगा कि बुद्ध क्या क्या मानते थे।
नहीं।
अब जो भी सत्य है क्या सत्य
अच्छा।
अरे सर मगर ये बौद्ध हैं क्या सर?
है मैं नहीं जानता।
सर सर आप सर एक मिनट आप पहले बताइए, क्या आप बौद्ध हैं क्या कि हिंदू हैं आप?
<laughs> स सत्यमेव जयते आप क्या हैं?
कौन बौद्ध है, कौन बौद्ध, कोई बौद्ध से नहीं, मतलब श्रीमान जी यहाँ पर विचारधाराओं की बात है, यहाँ बौद्ध और हिंदू की
अरे आप, अरे भाई आप अभी क्या, नहीं नहीं
नहीं।
बात नहीं है।
विचारधारा को छोड़िए, आप क्या हैं सर? आप क्या बौद्ध हैं कि हिंदू हैं आप?
पहले ये क्लियर कर दीजिए सत्यमेव जयते, पब्लिक को भी पता चलना चाहिए ना, क्योंकि आप बौद्ध ग्रंथों का हवाला देंगे, अब आके कोई मुस्लिम आप मुस्लिम के कुरान का हवाला देंगे तो हम लोग थोड़े मान लेंगे।
हाँ।
हो सकता है कि आपने गलत इंटरप्रिटेशन लिया हुआ हो, या ईसाई का आप देंगे हवाला तो आपसे हम लोग थोड़े लेंगे।
हाँ हाँ।
जो ईसाई का बंदा आके कहेगा ना कि हाँ, हमारे हाँ, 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 हाँ।
क्योंकि जिनका डीपी इन्होंने लगाया है ना सर, सर जिन्हों जिनका डीपी इन्होंने लगाया वो तो हिंदू गुरु है।
हाँ, ये ये बौद्ध नहीं है ना, इन्हों क इन्होंने खुद कह दिया कि आत्मा भी मानते हैं, परमात्मा भी मानते हैं।
और अब सर सर एक एक छोटी सी कंडीशन ये भी है, आप इनसे डिबेट कीजिएगा, मगर इनको पहले आप ये मनवा लीजिए कि भाई इनको इनके हिंदू धर्म को बचाने का ठेका गौतम बुद्ध के पास है, तब फिर आगे करते हैं ना।
हुँ। हुँ, हुँ।
ये बार बार वो ये यही बात को बोल रहे हैं कि मैं बौद्ध शास्त्रों से करूँगा, तो एक बार ये मान भी लें फिर यहाँ पे ये।
हुँ, हुँ। <laughs> अच्छा, स सत्यमेव जयते एक बात ये बताइए आप कि आप जो खुद ब्राह्मण धर्मी हैं, तो आप जो है बुद्ध के नाम पर और उनके ग्रंथ पर आप क्यों डिबेट करने आ रहे हैं? किसी बुद्धिस्ट को लेकर आइए ना, जो बुद्धिस्ट हो वो आके दावा करे ना, वो दावा ही नहीं कर रहा, आप आके खुद दावा कर रहे हैं। खुद ही आके सारा चीज़ प्रमाण भी देने चले हैं। अरे कोई बुद्धिस्ट आके यहाँ पे कहे तो हम मान लेंगे, फिर हम उससे डिबेट करेंगे। आप ब्राह्मण धर्मी हैं तो अपनी बात कीजिए ना। दूसरे का दावा आप करेंगे, अब बुद्धिस्ट कहेगा कि नहीं वो झूठ बोल रहा था, वो तो बुद्धिस्ट भी नहीं था, वो फर्जी बात बोल के चला गया। हम लोग क्यों माने आपकी बात को? सवाल यहाँ सबसे बड़ा यही है। और आपके धर्म में अ, पुनर्जन्म है, आपके धर्म में आत्मा परमात्मा है, तो आपको बुद्ध की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? बुद्ध ग्रंथ की क्यों ज़रूरत पड़ रही है? आप यहाँ साबित कीजिए ना अपनी आत्मा परमात्मा और वो पुनर्जन्म। आप बुद्ध ग्रंथ से क्यों साबित करना चाहते हैं?
ये आसाराम बापू की डीपी क्या सर? यहाँ पे सब अपने अ, दोस्त बोल रहे हैं कि ये डीपी आसाराम बापू की है।
अच्छा, 1 मिनट।
देंगे महोदय।
हाँ, ये तो आसाराम
नहीं, आपको बोलने
बोले
बापू दिख रहा है।
दिया जाएगा। आप सवाल यही है कि पुनर्जन्म आप मानते हैं, आत्मा आप मानते हैं, परमात्मा आप मानते हैं, तो बुद्धिस्ट ग्रंथ से क्यों प्रमाण देंगे? आप ब्राह्मण हैं तो ब्राह्मण ग्रंथ से दीजिए ना भाई। बुद्धिस्ट ग्रंथ से आप जो बुद्धिस्ट खुद ही नहीं है तो दूसरे से क्यों देने चले हैं? मुझे तो यही नहीं समझ में आ रहा है। और ना हम लोग यहाँ पे क- दावा किए हैं कि हम लोग बुद्धिस्ट हैं, कि हम लोगों को आप आके सबूत दिखा रहे हैं। आप ब्राह्मण धर्मी हैं, आप मानते हैं।
जर्नी महोदय, आप मेरी डिबेट को एकदम मजाक बना करके रख दिए हैं आप।
नहीं, आप नहीं, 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 मजाक मजाक ही तो आप कर रहे हैं ना, आप तो मजाक ही कर रहे हैं। आप जो है हम लोग पूरा टाइम दिए हैं, मजाक आप कर रहे हैं ना।
आपको पूरा टाइम दिए हैं।
आप ये बताइए, आप पुनर्जन्म मानते हैं?
हाँ बोलिए।
कि हमने इतनी देर बात सुनी, आपका जो मुख्य प्रॉब्लम हमें समझ में आया कि आपकी मुख्य प्रॉब्लम है कि आप जो है पुनर्जन्म मानते हैं, आप आत्मा परमात्मा मानते हैं, हम लोग नहीं मानते हैं। आपकी प्रॉब्लम ये है कि आप मानते हैं, हम लोग नहीं मानते हैं। आपको देना है सबूत तीनों का, तो आप उसका माध्यम बौद्ध ग्रंथ बना रहे हैं जो कि आप खुद ही बुद्धिस्ट नहीं हैं। मैं चाहता हूँ कि आप जिस चीज़ का पालन करते हैं उससे दीजिए ना ये सबूत। दूसरे का क्यों दे रहे हैं जो लोग वो खुद ही आके अभी कोई बुद्धिस्ट आके कह देगा नहीं वो झूठ बोल के गया था, हम क्यों मान लें आपकी बात को? आप जिस धर्म से आते हैं उसमें से इन तीनों चीज का सबूत दिखाइए तो हम लोग मान लेंगे, नहीं दिखाइएगा तो हम लोग नहीं मानने वाले।
माहौल क्या मतलब, सुनते तो हमसे पहले, आप सुनिए तो।
नहीं, हम आपसे मैंने आप इस बात पे एग्री करते हैं कि आप ब्राह्मण धर्म से तीनों का सबूत देंगे?
मैं आ रहा हूँ, भगवान बुद्ध ने हाँ तीनों का सबूत देंगे। ब्राह्मण ग्रंथ में तो आत्मा परमात्मा सब है ही, उसमें मैं क्या दूं आप।
हाँ, चलिए दीजिए, दीजिए। हाँ, तो नहीं दीजिए ना, दीजिए अ, दीजिए नहीं आपसे हम लोग क्यों बात करेंगे?
अब रही बात बुद्धिज्म की, बुद्धिज्म को आप
आपके धर्म को बचाने का ठेका बुद्ध ने लिया है क्या?
हाँ नहीं, मेरे धर्म को नहीं, आप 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 बुद्ध अपनी हो,
आपके धर्म को बचाने का ठेका हाँ, नहीं तो फिर नहीं लिया है तो फिर क्यों दूसरे के धर्म पर आप आप क्यों बात करेंगे? आपके हवाले से हम दूसरे धर्म पर क्यों बात करें? जिसका कोई सेंस ही नहीं है। आपके हवाले से हम इस्लाम और क्रिश्चियनिटी की थोड़ी बात करेंगे, उसका कोई प्रतिनिधि आएगा तो उससे हम बात करेंगे ना।
बुद्ध हमारी ही बात कहते हैं महोदय, बुद्ध हमारी ही बात कहते हैं।
नहीं, आप अरे आपकी अच्छा मतलब आपके धर्म का ठेका बुद्ध उठाए हुए हैं, आप ये कहना चाहते हैं?
जी जी।
अच्छा, अच्छा। अमित जी इन्होंने स्वीकार कर लिया।
हाँ सर, इन्होंने मान लिया, हाँ जी मान लिया इन्होंने, इनके धर्म का ठेका गौतम बुद्ध के पास है। बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया।
ठेका जो है हाँ, बुद्ध के पास है और बुद्ध ही इनके धर्म को वो ले
सुनिए,
हम्म, बचा रहे हैं अब।
रहे हैं। चलिए अब कहिए, अब आपकी बात सुनेंगे हम लोग।
हम्म।
हुँ, बोलिए।
हेलो, अब हाँ बात रखें, एक मिनट। आप देखिए, आपने कहा कि कहाँ बुद्ध ने भगवान को माना है, वहां कहते हैं भगवान का चिंतन और आर्यत्व गुणों का धारण करना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। शेयर कीजिए। पाली वाला शेयर कीजिए, अभी सभी लोगों को दिखाएँगे हम। आपने जो कहा ना अभी, उसका लिंक शेयर कीजिए, ऑथेंटिक सोर्स ऑथेंटिक होना चाहिए, सेकेंडरी नहीं होना चाहिए।
आ, एक मिनट, लिंक सर मैंने हाँ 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 पास, हाँ पास राशि मैं आप आप अपना व्हाट्सएप खोल दीजिएगा, मैं वहां आपको भेज दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। मैं मैं दर्शकों को बता दे रहा हूँ, वो मैं हाँ मैं दर्शकों
आप आप यहाँ पे लिंक शेयर कीजिए। नहीं, बताने से हम लोग थोड़े मानेंगे, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का आप बताएँगे उसको हम लोग थोड़े मानेंगे, आप लिंक सीधे शेयर कर दीजिए।
अगर मेरी अगर मेरा रेफरेंस गलत होगा, अगर मेरा रेफरेंस गलत होगा तो मैं हाथ जोड़कर क्षमा मांगने के लिए प्रस्तुत हूँ, ठीक है।
मैं देखिए कब माँगेंगे? क्षमा कब माँगेंगे?
आ? जब जब मैं गलत साबित हो जाऊंगा, जब गलत साबित होऊंगा।
क्षमा कब माँगेंगे? हाँ, तो उसी दिन लेके आइएगा। एक काम कीजिएगा जिस दिन रेफरेंस लेके आइएगा ना उसी दिन हम लोग सुनेंगे।
और, और दूसरी बात,
उसी दिन हम लोग सुन लेंगे। यहाँ पे हमें बिना रेफरेंस के, बिना अ, अनऑथेंटिक बात को आधार बना के हम थोड़े डिबेट करेंगे।
मैं नहीं मैं मैंने कोई
मान लेते हैं कोई बात शुरू में ही गलत हो जाए, उसके आधार पर हम बात आगे को क्यों बढ़ाएँगे?
अच्छा
एक तो आप खुद ही बुद्धिस्ट नहीं हैं, यहाँ 2-2 चीज़ फँस रही है ना।
अच्छा वो अच्छा अच्छा महोदय, मेरे पास
या तो आप रेफरेंस लेकर आते हैं, ऑथेंटिक रेफरेंस लेकर आते हैं, फिर हम यहाँ डिस्प्ले करते हैं।
तो ठीक है, मेरे पास जितना भी अभी रेफरेंस है तो क्या मैं सबका स्क्रीनशॉट ले लूं तो फिर आपसे बात करूं?
हुँ। देखिए देखिए सत्यमेव जयते सत्यमेव जयते ऐसा तो करना पड़ेगा क्योंकि आप बुद्धिस्ट नहीं है ना, ये तो आपको करना पड़ेगा।
तो थेरगाथा का है।
आप पे डबल ज़िम्मेदारी बढ़ गई ना, एक तो आप खुद बुद्धिस्ट नहीं हैं, दूसरे के धर्म का आप सबूत दिखाने चले हैं, तब तो पूरा का पूरा उसमें तो एक रत्ती भर भी गलती नहीं होनी चाहिए। पूरा ऑथेंटिक डाटा होना चाहिए, वो भी वो ऑथेंटिक डाटा होना चाहिए जो वो लोग भी सर्वसम्मति से पारित करते हों, क्योंकि यहाँ पे आप खुद बुद्धिस्ट नहीं हैं। आपका जो है व्हाट्सएप पे कोई स्क्रीनशॉट या कोई अ, इधर-उधर की छोटी-मोटी पीडीएफ या ये वो दिखा देंगे, उस उतने हल्के रेफरेंस को लेकर हम किसी तीसरे धर्म की बात आपसे थोड़े सुनेंगे हम लोग, नहीं सुनेंगे ना, ये जस्टिफिकेशन भी नहीं होगा ना ये।
एक मिनट, रेफरेंस शेयर कर सकता हूँ, रेफरेंस शेयर कर सकता हूँ, कर सकता हूँ रेफरेंस शेयर।
हुँ। हाँ, कीजिए।
थोड़ा सा हमको आ, एक आइडिया नहीं मिल पा रहा है कैसे होता है।
कीजिए, कीजिए। हुँ।
अब एक मुझको देखना पड़ेगा।
महोदय एक मिनट दिक्कत हो रहा है एक यहाँ पर है सामंजस्य फल सूत्र में सामंजस्य फल सूत्र में है जो इसमें बुद्ध के पूर्व जन्मों की, की कथा के बारे में है।
हुँ, हुँ। कौन-सी कथा है? पूर्व जन्म की कौन-सी कथा है?
हाँ ये एक मिनट ये दीर्घ निकाय का है सामंजस्य फलसूत्र जो कि प्रज्ञा वाले पाठ में जब आएंगे तो वहां पूर्व जन्मों के संस्मरण की बात बुद्ध ने और राजा से सारी बातें कहते हैं।
अच्छा। हुँ।
और थेरी गाथा में आप जाएंगे तो थेरी गाथा में बहुत सी जगह मिलेगी।
अच्छा। अच्छा।
अगर मान लीजिए ये तो
बुद्ध लिख के गए हैं क्या ये चीज़? सत्यमेव जयते ये बुद्ध लिख के गए हैं क्या?
आ?
बुद्ध लिख के गए हैं क्या ये चीज़ जो आप बता रहे हैं?
फिर बुद्ध ने क्या अच्छा बुद्ध ने क्या लिखा है जहां से हम वो रेफरेंस बताइए तो फिर बुद्ध ने तो कुछ नहीं लिखा है अपने समय पर ऐसे तो।
हाँ, तो बस बात खत्म हो गई ना, जब उन्होंने खुद लिखा ही नहीं है और आप उनके नाम पर आप बता रहे हैं कि आप सबूत देंगे, तो उनका तो फिर रेफरेंस देना पड़ेगा आपको।
बुद्ध ने तो कुछ नहीं लिखा है तो फिर हम बात कहाँ से रखेंगे? हाँ।
आप कहिए कि आपके पास बुद्ध का रेफरेंस नहीं है, आपके पास किसी अ, जो वो समुदाय का है जिन लोगों ने अपनी कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, उनका है, ये कहिए।
तो ठीक है।
उसमें भी अलग-अलग है।
समुदाय नहीं महोदय, थेर गाथा, आप थेर गाथा देखिए, बुद्ध का सुत्त निपात का पवज्जा सुत्त देखिए।
हाँ, किसका है? अरे तो थेर थेर गाथा बुद्ध ने लिखी है?
हाँ बोलिए।
थेर गाथा मैं पूछ रहा हूँ बुद्ध ने लिखी है?
भाई बुद्ध ने तो कुछ नहीं लिखा है महोदय, तो फिर कैसे हम उदाहरण दे, कैसे हम बुद्ध पर बहस करें?
नहीं लिखा है तो बात खत्म हो गई ना, फिर आप कैसे फिर आप बुद्ध का रेफरेंस कैसे दे सकते हैं? आप ये कहिए कि बुद्ध संप्रदाय को बुद्ध को मानने वाले कुछ लोगों ने कुछ चीज़ें लिखी हैं, उसका आप रेफरेंस दिखा रहे हैं, ये कहिए ना सीधे-सीधे तौर पे।
तो आप धम्मपद का आप धम्मपद का एक मिनट।
आप ये कह रहे हैं कि बुद्ध ने कहा है, बुद्ध का प ये है, वो है, ऐसे नहीं कह सकते ना।
तो बुद्ध अच्छा एक मिनट।
आप ये कहिए कि बुद्ध के नाम पर कुछ लोगों ने लिखा है, उसका मैं रेफरेंस दे रहा हूँ, ये कहिए।
अच्छा बुद्ध के ना अच्छा अगर यदि ऐसी बात है तो आप बताइए कि क्या बुद्ध एकदम तरह से आप नास्तिक मान लेते हैं?
हुँ, हुँ।
तो फिर अगर आप बुद्ध के जीवन को ही देख करके चलिए, अगर बुद्ध ने संन्यास लिया तो क्या यह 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 जाना कि ना आत्मा है ना परमात्मा है ना पुनर्जन्म है, बस भिक्षा पात्र करके केवल भिक्षाटन करो, इससे कुछ मिलता है?
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
इससे कुछ समझ में आती है बुद्ध के जीवन में?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा, भिक्षाटन की आपने बड़ा अच्छा बात कही है, मनुस्मृति पढ़ा है आपने?
हाँ। अरे मनुस्मृति पर कहाँ चले गए?
अरे मनुस्मृति में भिक्षाटन पूरा दिखाया गया है कि बच्चा जैसे गुरुकुल में जाएगा पढ़ने के लिए तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य है।
हाँ है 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 कोई दिक्कत नहीं।
अरे बड़ा जल्दी तीखी मिर्ची लग गई आपको।
हाँ।
आप जो है उस समय से आप खुद बुद्धिस्ट नहीं थे। हम लोगों ने जब मना किया कि उस पे मत बोलिए तो आपको बड़े कह रहे कि नहीं हम उसी पे बात करेंगे, उसी पे बात करेंगे। आ आपके धर्म का ग्रंथ जैसे उठाया तो मिर्ची लग गई, अरे उस पे कहाँ पहुँच गए। भाई साहब आपका जो मनुस्मृति है वो तो सीधे-सीधे कहता है कि जैसे ही बच्चा चाहे ब्राह्मण का बच्चा हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे वैश्य हो, जैसे ही गुरुकुल में जाए तो गुरु जो है उसको भिक्षाटन पकड़ा दे। अब वो जाएगा भिक्षा माँगने, सूँघता रहे वो, किसके घर में धुआँ निकला तो वो भिक्षा माँगने जाएगा।
वो जो भिक्षा माँगने जाएगा तो ब्राह्मण का बच्चा इस तरह से बोलेगा, क्षत्रिय का बच्चा अलग उच्चारण करेगा, वैश्य का बच्चा अलग उच्चारण करेगा। भिक्षा माँगने में भी प्रकार है। भिक्षा के लिए जब जाएगा तो उसकी तीनों के डंडे भी अलग-अलग वो लकड़ी के होने चाहिए। उनका जो सुत है, जो जनेऊ है, वो भी तीनों अलग-अलग होना चाहिए। पूरा मनुस्मृति तो भिक्षा ही सिखा रहा है। बच्चे जब पढ़ने जाता है तो उसको कुछ अच्छी चीज़ सिखाई जाती है, उसको रोज़गार कमाने के लिए सिखाया जाता है। आपका मनुस्मृति तो कहता है कि भैया जैसे वहाँ घुसे जाओ, भिक्षा माँगो। पूरा भिक्षावृत्ति की तो शिक्षा आपकी मनुस्मृति दे रहा है।
इन सब बातों में
पूरा भिक्षावृत्ति जो है उसकी शिक्षा तो मनुस्मृति देता है।
महोदय
आप आरोप लगा रहे हैं कि भई बुद्ध ने भिक्षा माँगने भिक्षा माँगने। आप अपना धर्म ग्रंथ नहीं पढ़े हैं क्या कभी? हमेशा दूसरे का ही पढ़ते हैं क्या आप?
वही तो बुद्ध भी कर रहे हैं महोदय, वो लोग आस्तिक है तो ऐसा भिक्षा मांग रहे हैं।
अच्छा, तो आप ये अच्छा बुद्ध पहले थे कि मनुस्मृति? ये बताइए बुद्ध पहले थे कि मनुस्मृति?
आ?
पहले बुद्ध थे कि मनुस्मृति पहले थी?
कोई दिक्कत नहीं, दोनों चाहे जब हो, लेकिन दोनों एक ही विचार के थे।
मैं पूछ रहा हूँ कि पहले बुद्ध थे या पहले मनुस्मृति थी?
अब इस बारे में तो मुझे नहीं मालूम।
अच्छा, आपको नहीं मालूम है। तो ये बताइए कि दूसरे की भिक्षा दिख गई, आपको अपने धर्म की भिक्षा क्यों नहीं दिखी?
हाँ, लेकिन मैं अरे भाई आस्तिक हैं, उन्हें तो संन्यास लेना है, संसार को छोड़ना है, संसार को छोड़ना है, संसार हाँ हाँ क्या?
आप जो है दूसरे की अच्छा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा गुरुकुल में पढ़ने सत्यमेव जयते, आपके बच्चे जब गुरुकुल में जाते हैं, तो उनका जब यज्ञोपवीत करके जब वेद पढ़ाने की बात आती है या यज्ञोपवीत करके उनको कुछ पढ़ाने-सिखाने की बात आती है, तो उसमें जो है भिक्षा क्यों सिखाया जा रहा है?
जी। हाँ।
आपका एक बच्चे को पढ़ाई का अधिकार देने का ही मतलब उसको भिक्षा सिखाया जा रहा है।
अरे भिक्षा एक मिनट,
अ, आप हम लोगों को ज्ञान दे रहे हैं कि भिक्षा माँगने चले जाओ बुद्ध मार्ग में। हैं भाई साहब? आपका पूरा एजुकेशन जो है ब्राह्मण धर्म का, वो शुरू से ही भिक्षा सिखाता है।
महोदय भिक्षा मांगना बुद्ध का गलत नहीं था, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। हाँ।
सत्यमेव जयते मैं पूछ रहा हूँ, आपके धर्म में भिक्षा माँगना सिखाया जाता है कि नहीं सिखाया जाता है? ये बताइए पहले।
भिक्षा मांगना मैं एक सन्यासी का कर्तव्य है, मैं जानता हूँ जो निर्वाण के लिए लगे, मोक्ष के लिए, उनके लिए भिक्षा मांगना कोई आश्चर्य की बात नहीं।
हैं जी। नहीं, नहीं, पढ़ने पढ़ने गुरुकुल में गुरुकुल में क्या सिखाया जाता है? गुरुकुल का बताइए ना आप मुझे। गुरुकुल का बताइए, गुरुकुल में सिखाया जाता है कि नहीं सिखाया जाता है?
अब गुरुकुल का कुछ ही मैं गुरुकुल में नहीं पढ़ा, क्या होता है? मैं मैं बुद्ध की विचार जहां पर बुद्ध को साबित कर मैं वहां पर आ रहा हूँ।
अच्छा गुरुकुल आप गुरुकुल का अ, नहीं अरे! नहीं, नहीं, आप बुद्धिस्ट नहीं है ना। आप अपने धर्म की हम आपकी बात कर रहे हैं तो आप वहाँ से भाग रहे हैं।
नहीं, आप आप देखिए, आप जबरदस्ती कर आप अनावश्यक समय बढ़ा रहे हैं।
आप सारी जानकारी बुद्ध का ही लेके आए हैं क्या?
आप
अपना धर्म कभी नहीं पढ़े हैं? आपके धर्म में सबसे बड़ा जो है नहीं, आप आप होते कौन है करने वाले?
प्रश्न महोदय बुद्ध पर
मैं तो यही पूछ रहा हूँ पहले। जब जो आरोप आप लगा रहे हैं, वही ठीक आरोप मैंने आपके धर्म पर उठा दिया कि वही चीज़ ठीक आप में प्रैक्टिस की जा रही है, तो आप भाग रहे हैं। दूसरे की गलती आपको बड़ी दिख रही है, पड़ोस में चिकन बन रहा है कि ब ब पड़ोस में ये रायता बन रहा है, ये तो आपको बड़ा दिख रहा है।
आप ब्राह्मण धर्म पर क्यों उठाते हैं महोदय? एक मिनट, आप ब्राह्मण हैं, आप ब्राह्मण धर्म पर
अपने घर का कब देखेंगे आप? सत्यमेव जयते, आप अपने घर का कब देखेंगे? हमेशा दूसरे के ही घर में क्यों देखते हैं?
आप
सत्यमेव जयते ऐसे नहीं चलेगा काम, ऐसे नहीं चलेगा, आपको बताना पड़ेगा गुरुकुल में आप भिक्षा माँगना क्यों सिखाते हैं, ये तो बताना पड़ेगा आपको।
आप भी ब्राह्मण बोलते हैं हमेशा, ब्राह्मणों पर आप भी हमेशा बोलते हैं, ये कोई तर्क नहीं है, ये कोई तर्क नहीं।
नहीं, नहीं, आप आप हाँ, तो ब हम बोलेंगे ना, हम बोले हम बोलेंगे ना। आपने एक सवाल उठाया कि भाई बुद्ध मार्ग में तो जाके लोग भिक्षा माँगते हैं, मैंने वही सेम सवाल दागा है कि ये बताइए कि आपके मनुस्मृति में जो पूरा एक चैप्टर डेडिकेटेड है कि बच्चों को यज्ञोपवीत करके पढ़ने गुरुकुल में भेजना है, और वहाँ पे भिक्षा मांगने के इतने प्रकार बताए गए हैं, उसके बारे में आप क्यों नहीं बताएं? एक शब्द आपका मुंह क्यों नहीं खुला कि आपके पूरे धर्म में बच्चे को बचपन से ही सिखा दिया जाता है कि भैया भिक्षा मांग के ही तुझे करना है। ये तक सिखाया जाता है कि देखते रहना कि उस घर में धुआं उठ रहा है, जैसे धुआं उठेगा उसके यहाँ भीख मांगना, ये तू ब्राह्मण है तो ये उच्चारण करना, तू वैसे है तो ये उच्चारण करना। ये सब बात आप क्यों छोड़ रहे हैं? अगर आप नंगे हैं तो दूसरे को आप नंगा थोड़े बताएंगे। पहले अपना देखिए ना, अपना कपड़ा पहनिए ना, पहले अपना कपड़ा पहन लीजिए, दूसरे की सुनना होगा। वो जब आएगा वो कहेगा ना कि हमारे यहाँ नहीं मांगा जाता है, तो हम उससे खड़ा करेंगे ना सवाल। आप थोड़े होते हैं बताने वाले, आप अपना देखिए ना आप कि आप लोग क्यों मांगते हैं। आपको अपना बताना चाहिए कि आप लोग क्यों मांगते हैं, आपका मनुस्मृति क्यों सिखा रहा है गुरुकुल में कि जाते ही भिक्षा मांगो। आपके जितने भी ये हैं धर्म ग्रंथ हैं, सब में सिखाया है भिक्षा मांगने का, भिक्षा मांगने का प्रकार बताया हुआ है। आप चले हैं दूसरों को ज्ञान देने की भिक्षा मांगता है। चलिए बताइए हमें सत्यमेव जयते।
महोदय, मैं उस विषय पर डिबेट ही नहीं करने आया था। मैं तो बुद्धिज्म पर आप और बुद्धिज्म बना ब्राह्मण पर।
नहीं तो हमको आपसे दूसरे धर्म पर थोड़े डिबेट करना है। आप जो है जितना बोल दिए उतना हमने सुन लिया ना। आप तो जब बुद्ध को बता रहे हैं कि वो आत्मा भी मानते हैं, परमात्मा भी मानते हैं, तो बात ही खत्म हो गई। डिबेट तो वहीं पे खत्म हो गया था। जब आपको नहीं पता है दूसरे का, तो हम दूसरे का थोड़े सुन लेंगे। आपने शुरू में ही गलत बोल दिया, पूरी थियरी ही गलत कर दी, तो आपसे हम लोग क्या डिबेट करेंगे आगे? सही लॉजिकल बताए होते कि हाँ भाई पूरी दुनिया मानती है कि वो नहीं मानते हैं, वहां से आगे बढ़े होते तो कुछ बात भी बढ़ती। आप जो है खुद मानते हैं, अपने धर्म से सबूत नहीं दे पा रहे हैं। चलिए बहुत समय दे दिया आपको, चलिए। देखिए इन लोगों के पास जो है अपना धर्म में भिक्षा मांगते हैं, दूसरे में बताने चलने हैं, ये नहीं कहते हैं कि भैया हम पुनर्जन्म मानते हैं तो आके हम साबित कर दें। अरे कह देते तो हम लोग मान लेते हैं, सबूत दिखा देते हैं हम लोग भी मान लेते हैं।